Hello friends, welcome back to your channel. तो एक और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो उन सभी बच्चों के लिए जो कि AIIMS BSc NURSING का एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं। इस वीडियो में आपको हम डिटेल में बताने जा रहे हैं कि एक्चुअली आपकी कितनी रैंक आनी चाहिए सीट के अकॉर्डिंगली कि आपका सिलेक्शन हो जाए। और ये रैंक हम कैटेगरी वाइज भी बताएंगे, मतलब एक general candidate, OBC, SC, ST, EWS कितने रैंक तक जाएगा तो ऑलमोस्ट कंफर्म सिलेक्शन उसका हो जाएगा। हम चाहेंगे कि उस रैंक आपकी ऊपर ही रहे जैसे आपका सिलेक्शन हो जाए, लेकिन हम आपको एक विंडो बता रहे हैं कितने रैंक तक आप पहुंचेंगे तो आपका सिलेक्शन की चांसेस ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट आ जाती है। तो ये वीडियो हमने तीन चार साल के डेटा को एनालाइज करके बनाया है। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले जरूर कहेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को बहुत ध्यान से सुनिएगा। तो आइए चलते सीधे वीडियो की तरफ। तो देखिए, बीएससी ऑनर्स नर्सिंग कोर्स जो कि फीमेल कैंडिडेट्स के लिए होता है, तो अब की बार जो सीट्स यहाँ पे हो गई हैं वो टोटल हो गई है 941। बहुत ध्यान से समझिएगा, 941। पिछली बार इतनी सीट्स नहीं थी, अब की बार कुछ AIIMS ऐड हुए हैं उसकी वजह से। जैसे पिछली बार साढ़े आठ सौ कुछ सीट्स थी, एट फिफ्टी थ्री सीट्स थी, बाद में कुछ AIIMS ऐड हुए थे, लेकिन अब टोटल जो सीट्स यहाँ पे बढ़ गई हैं अब की साल 941 सीट्स हैं। इसमें ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई करते हैं, ठीक है। इसमें 366 सीट्स तो अनरिजर्व को ही मिलती है, और ये हम पीबीडब्ल्यूडी का सेक्शन अलग है, फिजिकली हैंडीकैप्ड वाला अलग सेक्शन है। और आपका EWS की 85 सीट्स है, OBC की 242 है और SC की 135 है, ठीक है, और ST की 70 है। तो अभी आप पहली नजर में ये समझते हैं कि 941 सीट्स में तो अगर हमारी रैंक 366 के अंदर आई तो अभी हमको सीट मिलेगी। एक जनरल कैंडिडेट सोचता है, EWS वाला सोचता है कि 85 मैं थोड़ा सा और जोड़ लूं क्योंकि पहले आपकी अनरिजर्व से बढ़ती फिर EWS से बढ़ेगी तो 85 होगी। OBC वाला सोचता है कि मेरी 242 में आ जाए, उसके ऊपर आ जाए तो हो जाएगी। 135 SC वाला सोचता है, ST वाला 70 सोचता है। देखिए, जब भी काउंसलिंग होती है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझ लीजिए कि सबसे पहले अनरिजर्व कैटेगरी की सीट्स भरती हैं, तो जनरल वालों के लिए यहाँ 366 सीट्स का ही ऑप्शन रहता है, तो उनके पास ऑप्शन बहुत कम रहता है। तो फर्स्ट हाई रैंकर्स पहले अनरिजर्व भर जाते हैं और उस अनरिजर्व कैटेगरी में OBC, SC, ST और साथ ही साथ EWS candidate भी रहते हैं। तो जनरल वालों के लिए थोड़ा एक कंपटीशन ज्यादा टफ हो जाता है। और OBC की बात करें तो OBC वाले पहले अनरिजर्व्ड, SC ST वाले अनरिजर्व्ड EWS seat भरते हुए बाद में अलग से अपनी सीट 242 OBC और SC वाले 135, ST अपनी 70 सीट्स भरते हैं। देखिए, एक चीज मैं और बता दूं कि काउंसलिंग प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अभी मैं मेन वीडियो पे नहीं पहुंचा हूं, आपको समझा रहा हूं। इसमें जो सबसे ज्यादा लोग पसंद करते हैं वो दिल्ली ऑप्ट करते हैं, क्योंकि आपके पास एग्जाम के बाद एक चॉइस आएगी कि आप कौन से AIIMS में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आपको चॉइस फिलिंग का एक ऑप्शन नहीं, ये नहीं होगा कि उनकी एक रैंक बनी हुई है और उसके अकॉर्डिंगली आपको असाइन हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। तो फिर कैसा होता है कि जब आपका सिलेक्शन होता है जब आपके मार्क्स आते हैं, आपको कॉल किया जाता है काउंसलिंग के लिए, तो आपको ऑप्शन दिया जाता है कि आप कौन सा AIIMS सेलेक्ट करना चाहेंगे, ठीक है। तो उसमें आपको तीन चार ऑप्शन दिए जाते हैं। तो मैक्सिमम लोग दिल्ली सेलेक्ट करते हैं और दिल्ली ज्यादातर हाई रैंकर्स को ही मिलता है। तो वहां पे काउंसलिंग आपको बहुत स्मार्ट काउंसलिंग करनी होती है, वो कैसे करनी होगी वो भी हम आपको अलग से बताएंगे जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो पहले लोग दिल्ली की तरफ भागते हैं, फिर भोपाल की तरफ भी काफी आपका रुझान देखा गया है। इसी के साथ साथ यहाँ पे नागपुर, AIIMS नागपुर पे भी काफी दौड़ रहती है, पटना में भी रहती है और रायपुर में भी रहती है, ठीक है। और भुवनेश्वर भी इसका ठीक ठाक भरता है। तो मैं ये कहूंगा कि जो टॉप रैंकर्स होते हैं सबसे पहले दिल्ली, भोपाल, भुवनेश्वर, जोधपुर भी रहता है, ठीक है, और नागपुर, पटना और रायपुर की तरफ पहले भागते हैं। बाकी जो ऋषिकेश है, मंगलापुरी है, कल्याणी है, गोरखपुर है, देवपुर है, बिलासपुर, बठिंडा है, इसमें बाद के लोग ही भरना चाहते हैं। तो काउंसलिंग हमको बहुत सोच समझ के करनी है। तो हमारा मेन मुद्दा क्या है, हमारा मेन मुद्दा ये हो गया कि अब हमारे पास सीट कितनी हो गई, 941, अनरिजर्व के लिए हो गई 366, ओबीसी के लिए कितनी हो गई 242, एससी के लिए हो गई 135, एसटी के लिए हो गई 70। तो कितनी रैंक आनी चाहिए, देखिए मैं आपको बताता हूँ, रैंक वाइज समझ लीजिए। अनरिजर्व को मैं कह रहा हूं 673 सीट्स, ठीक है, 673 सीट्स मैं कहूंगा, मतलब 673 रैंक तक अगर आप रहते हैं जनरल कैंडिडेट तो आपको सीट मिल जाती है। जबकि आपका सीट कितनी है, सीट आपके पास है 366 का ऑप्शन है, लेकिन अगर आप, क्योंकि कई बच्चे छोड़ते हैं, कई बच्चे कहीं और ज्वाइन कर लेते हैं, तो ये पाया गया है कि 673 रैंक तक अगर आप ओवरऑल सिक्योर कर रहे हैं तो आपका सिलेक्शन की चांसेस ऑलमोस्ट 100% कंफर्म है। EWS की बात करें, देखिए EWS में यहाँ जो सीट अवेलेबल है वो है 85, ठीक है, 85। तो 85 अनरिजर्व में भी जाती है, उसके बाद भरती है। तो EWS में देखा गया 1376, मतलब one three thirteen hundred and seventy six rank तक के कैंडिडेट जो EWS category में आते हैं उनका सिलेक्शन की चांसेस रही है, ठीक है। फिर ओबीसी की बात करें तो ओबीसी की टोटल सीट्स कितनी है, 242 सीट्स है और इसमें देखा गया 998 रैंक जो ओवरऑल रैंक होती है वहां पे ओबीसी वाले भी यहाँ पे सीट सिक्योर करने में सक्सेसफुल रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एससी की, तो एससी की देखिए यहाँ पे 135 सीट्स है, ठीक है। तो यहाँ पे एससी की 135 सीट्स होने की वजह से देखिए यहाँ पे 1982 तक ये जाते हैं, क्योंकि इसमें कैंडिडेट्स की रैंक भी नीचे रहती है, ठीक है। इसी तरीके से एसटी इनकी सिर्फ 70 सीट्स हैं, ठीक है। तो इनका अपना जो मेजर कंपटीशन होता है उसमें 4137 रैंक, मतलब ऑल ओवर इंडिया रैंक कितनी है 4137, लेकिन वो 70 सीट्स में कंपीट करके सिलेक्शन ले जाते हैं। ठीक है, तो आपको मैं ये नहीं कहूंगा कि आपको क्या करना है, मैं आपको ये बता रहा हूं कि आपको जब एग्जाम देना है तो पेपर तो 100 मार्क्स का हो रहा है और नेगेटिव मार्किंग भी वहां पे है, तो आपको बहुत सोच समझ के पेपर करना है। तो आपका जब रिजल्ट आएगा तो आपको मान के चलना है, जितने बच्चों के साथ मैं कम्पीट कर रहा हूँ तो जनरल कैंडिडेट मान के चले कि मैं एटलीस्ट 700 के नीचे रैंक लेके आऊँ, EWS वाला मान के चले कि मैं 1376 रैंक के नीचे, OBC वाला 1000 के नीचे, SC वाला 2000 के नीचे और ST वाला 4000 के नीचे लेके आता है। तो आप ये मान के चलिए 100% आपका किसी ना किसी AIIMS में सिलेक्शन हो जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, कंपटीशन का दौर है, आप अपने ही जैसे बच्चों से कंपीट कर रहे हैं, सभी पढ़ाई करते हैं, सभी सक्षम है, आप ही जैसे लोग हैं जो सिलेक्शन निकालते हैं। जम के पढ़ाई कीजिए, हम आपको गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं। बायोलॉजी की जो वीडियोस हम प्रोवाइड करते हैं आपको, वो इस फोकस रहते हैं कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट साथ क्लियर करें। केमिस्ट्री कुछ प्रोवाइड करते हैं, जीके के प्रोवाइड करते हैं। तो बने रहिए हमारे चैनल साथ, सब्सक्राइब कर लीजिए। Best of luck for all examination. इसके अलावा अगले वीडियो में हम जरूर बताएंगे आपको कि कितने मार्क्स आपको सिक्योर करने चाहिए कि इतने रैंक के अंदर आप आ जाएं। Thank you very much and best of luck.